Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Subhash Study Center. तो जितने भी मेरे प्यारे बच्चे कक्षा 10 के विद्यार्थी हैं और 22 February 2024 को हिंदी विषय का पेपर देने वाले हैं। जी हाँ मेरे प्यारे बच्चों, 22 February 2024 को आपका हिंदी विषय का पेपर है और मैं चाहता हूँ कि आप पेपर से पहले इस वीडियो को ज़रूर देख लो। क्यों? क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कॉपी का, यानी जो बोर्ड परीक्षा में आपको कॉपी मिलेगी उसका आप पहला पेज यानी पहला पृष्ठ कवर कैसे भरोगे और ओ एम आर सीट कैसे भरोगे और बोर्ड परीक्षा की कॉपी आप कैसे लिखोगे। क्योंकि यदि ये सारे तरीके आपको पता हैं, कैसे आप कॉपी लिखिएगा, कैसे आपको कॉपी लिखना है या कॉपी लिखने का तरीका क्या है, मेरे प्यारे बच्चों यदि आप ये सारी चीज़ें जानते हैं तो आप 70 में 70 का स्कोर बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, कुछ बच्चों को सारी चीज़ें याद रहती हैं लेकिन कॉपी लिखने का या ओ एम आर सीट भरने का या कॉपी का फर्स्ट कवर भरने का तरीका नहीं पता होता तो उनके नंबर कट जाते हैं या फेल भी हो सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों आपको कॉपी का पहला पृष्ठ कवर कैसे भरना है ये जानकारी मैं दूंगा। आपको ओ एम आर सीट कैसे भरना है, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। ओ एम आर सीट के का यह नमूना है 2023 बोर्ड परीक्षा के लिए यूपी बोर्ड ने जारी किया था और 2024 बोर्ड परीक्षा के लिए सेम पैटर्न पर भी आधारित रहेगी। मेरे प्यारे बच्चों, कैसे आपको जो वर्णनात्मक प्रश्न आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं मॉडल पेपर में इन प्रश्नों का उत्तर आपको कॉपी पर कैसे लिखना है, सारी जानकारी आपको एक ही वीडियो में मैं देने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि आप बोर्ड परीक्षा में कॉपी का जो पहला पृष्ठ कवर होगा उसको कैसे आपको भरना है। उसके पहले यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, ओ एम आर सीट ये है ओ एम आर सीट का नमूना 2023 बोर्ड परीक्षा के लिए जारी किया गया था। इसमें जिला कोड और नाम जिले का, केंद्र कोड, अनुक्रमांक, विषय कोड और विषय का नाम, प्रश्न पत्र संख्या, ये सारी चीजें लिखी हुई पहले से ही थी और 2024 में संभवतः ये सारी चीजें लिखी हुई ही आपको मिल सकती हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आगे आपको क्या भरना है, यहाँ पर प्रश्नोत्तर के चारों विकल्पों में से जो सही हो उस गोले को निर्देशानुसार भरा जाए। तो मैं इसको आगे बताऊंगा, उसके पहले यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है, परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियां शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरें। सबसे जरूरी बात मेरे प्यारे बच्चों, इस पेज को भरते समय आपको कहीं पर भी काट पीट नहीं करनी है, ना ही ओवर राइटिंग करना है, ना ही इसमें वाइटनर आदि का प्रयोग कर सकते हैं आप और ना ही इरेजर का प्रयोग कर सकते हैं। कुछ नहीं करना, इसलिए आप कॉपी के पहले पृष्ठ कवर को बड़ी ही सावधानी के साथ भरेंगे। यदि आपसे गलती हुई तो आप ये मानकर चलो कि 2024 की बोर्ड परीक्षा में काफ़ी ज़्यादा आपको रिस्क उठाना पड़ सकता है। तो ये चीज़ें, सारी चीज़ें आप सावधानी से, बिल्कुल आराम से, सुकून से भरिएगा। किसी भी तरह की हड़बड़ाहट में ये सारी चीज़ें मत भरिएगा। तो यहाँ पर परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियाँ शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से स्वयं भरेंगी। पहला है कि परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में, तो जो भी आपका रोल नंबर होगा अंकों में यहाँ पर भरना है। कैसे भरना है मेरे प्यारे बच्चों, जैसे मान लीजिए आपका रोल नंबर है एक, दो, तीन, पाँच, छः, आठ, सात, आठ, नौ, चार, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। दस अंकों का आपका रोल नंबर होगा। अब इस तरह से आप यहाँ पर जो भी आपका अनुक्रमांक यानी रोल नंबर होगा आप अंकों में भर देंगे। फिर परीक्षार्थी का अनुक्रमांक शब्दों में, शब्दों में आपको कैसे भरना है, जैसे ये लिखा है एक, अब यहाँ पर आप क्या लिख देंगे, एक लिख दीजिएगा, कामा लगा दीजिएगा, दो है दो लिख देंगे, तीन है तीन लिख देंगे। इस तरह से आप अच्छे से लिखिएगा मेरे प्यारे बच्चों। पाँच है तो पाँच लिख दिया जाएगा इस तरह से, और कामा भी लगाते जाइएगा। छह है तो यहाँ पर छह लिख दिया जाएगा इस तरह से, आप लोग ध्यान दीजिएगा। और आठ है, यहाँ पर आठ लिख दिया जाएगा। फिर इसके बाद कौन सी संख्या है, सात है, इस तरह से सात लिख दिया। अब इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे क्या लिखा हुआ है, फिर लिखा हुआ है आठ, तो यहाँ पर नीचे आप लिख दीजिएगा आठ इस तरह से। फिर क्या है, नौ है, एक लाइन में नहीं आएगा तो नीचे आप लिख सकते हैं। और इसके बाद है चार। इस तरह से आपको लिख देना है अनुक्रमांक अपना शब्दों में। जो भी यहाँ पर संख्याएं होंगी उनको यहाँ पर हिंदी में यानी शब्दों में लिख देना है। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों विषय, तो पहली विषय कौन सी है, पहला पेपर आपका कौन सा है, हिंदी विषय का पेपर है। तो यहाँ पर आप हिंदी विषय लिख दीजिएगा इस तरह से। विषय एवं प्रश्न पत्र तथा संकेतांक, ये वाला कॉलम है मेरे प्यारे बच्चों। और आप सभी लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि विषय हिंदी है, प्रश्न पत्र तो प्रश्न पत्र केवल प्रश्न पत्र, क्योंकि एक ही पेपर होता है, यहाँ पर आप लिख दीजिएगा केवल, इस तरह से आप अच्छे से लिखिएगा। ओवर राइटिंग या काट पीट आपको नहीं करना है। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक, तो ये है मॉडल पेपर और जो आपका पेपर होगा उस पर यहाँ पर इस साइड में यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है 801 डीसी, यही है प्रश्न पत्र का संकेतांक। तो जो भी यहाँ पर पेपर के इस साइड में लिखा रहेगा आप इसको इस यहाँ पर जो कॉलम बना है इसमें भर देंगे। 801, फिर ब्रैकेट में लिखा है डीसी, जो भी लिखा रहेगा आपको ऐसे ही भर देना है। यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। फिर इसके बाद आप क्या भरेंगे, परीक्षा का दिन। तो मेरे प्यारे बच्चों किस दिन आपकी परीक्षा है, कौन सा दिन पड़ेगा, बृहस्पतिवार, बृहस्पतिवार है। और मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर परीक्षा तिथि एवं पाली, तो किस तारीख को है आपकी परीक्षा, बाईस जीरो दो दो हजार चौबीस। और किस पाली में आपकी परीक्षा है मेरे प्यारे बच्चों, प्रथम पाली में। आप सभी जितने भी मेरे प्यारे बच्चे कक्षा 10 के हैं, आप सभी की परीक्षा प्रथम पाली में होगी। फिर केंद्र का नाम, जिस विद्यालय में आपका पेपर होगा उस विद्यालय का नाम यहाँ पर आपको लिख देना है। जैसे उदाहरण के लिए आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, राजकीय inter college, inter college Sitapur. आप लोग ध्यान देंगे यहाँ पर जिस विद्यालय में आपका पेपर होगा यहाँ पर उस विद्यालय का नाम आपको लिख देना है। फिर इसके बाद यहाँ पर परीक्षा कक्ष संख्या या रूम नंबर यहाँ पर भर देना, या यहाँ पर कक्ष निरीक्षक भर देंगे और यहाँ पर कक्ष निरीक्षक का पूरा नाम व स्पष्ट हस्ताक्षर वो स्वयं कर देंगे, आपको कुछ नहीं करना है। अब मेरे प्यारे बच्चों ओएमआर सीट कैसे भरना है, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, प्रश्न पत्र मार्का सीरीज, पहला अक्षर दूसरा अक्षर। तो ये क्या होता है, पेपर में आप देखेंगे जो यहाँ पर कोड पड़ा होगा, ये है पहला अक्षर, ये है दूसरा अक्षर। तो यहाँ पर पहला अक्षर क्या है, डी है, और दूसरा अक्षर क्या है, यहाँ पर इस मॉडल पेपर के अनुसार सी है। तो जो भी होगा आप इस तरह से लिख देंगे। और इसके बाद यहाँ पर जहाँ पर आपको डी मिलेगा उसे आपको यहाँ पर ध्यान रहे, आप ओएमआर सीट काले पेन से भरेंगे और किसी भी तरह से किसी भी कंडीशन में आपको ओवर राइटिंग नहीं करनी है सिवाय गोलों के अतिरिक्त। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर डी भरा है तो यहाँ पर डी आप काला कर देंगे, इस तरह से डी भरा हुआ है, अब डी को काला कर दी जा कर दिया जाएगा।
अब सी यहाँ पर भरा है तो सी वाले विकल्प को काला कर देंगे, जहाँ पर भी होगा सी। मेरे प्यारे बच्चों, ये तो ये है डेमो के लिए है, लेकिन ओएमआर सीट में जहाँ पर भी होगा आप उसे काला कर दीजिएगा। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों, आप देखेंगे क्या कि यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर कर देने हैं, हस्ताक्षर, परीक्षार्थी के हस्ताक्षर। यदि आप हिंदी में करते हैं तो हिंदी में करिएगा, अंग्रेजी में करते हैं तो यहाँ पर आप अंग्रेजी में करिएगा। जैसा भी आप करते हैं आप लोग कर दीजिएगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा। मेरे प्यारे बच्चों, केंद्र व्यवस्थापक की मोहर यहाँ पर लगी हुई आपको पहले से ही मिलेगी। कक्ष निरीक्षक अपने हस्ताक्षर यहाँ पर करेंगे। और मेरे प्यारे बच्चों, इसी तरह से आप नीचे जब बढ़ोगे तो यहाँ पर भी आपको अप-, अपने हस्ताक्षर कर देने हैं। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर भी आपको पहला अक्षर और दूसरा अक्षर वाला क्रम अपनाना है। पहला अक्षर क्या था? डी था। दूसरा अक्षर क्या था? सी था। ये वाला चीज आप जरूर भरिएगा। ओएमआर क्रम संख्या यहाँ पर आपको भरना है, तो ओएमआर क्रम संख्या जो भी होगी आपको यहाँ पर भर देना है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ये जो कॉलम है ओएमआर क्रम संख्या वाला, आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है ओएमआर क्रम संख्या, तो यहाँ पर लिखी हुई होगी, वही आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसा कि यहाँ आप देख पा रहे हैं 2023 के ओएमआर में, यानी जो, अ, यूपी बोर्ड ने जारी किया था डेमो के लिए, इसमें लिखा हुआ है, इसी तरह से लिखा रहेगा, आप आसानी से भर देंगे। फिर प्रश्नोत्तर के चारों विकल्पों में से जो सही हो उस गोले को निर्देशानुसार भरा जाए। अब ये आप ध्यान देंगे, ये है मॉडल पेपर और इस मॉडल पेपर का पहला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। अब यहाँ पर कथन इस प्रकार से हैं, अजंता डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय का नाटक है, ये कथन गलत है। शिक्षा और संस्कृति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की रचना है, यही कथन क्या है, सही है। और ये तीसरा और चौथा ये दोनों कथन गलत हैं। तो यहाँ पर पहले में कौन सा विकल्प सही है? खा वाला, यानी का अर्थात ए, खा यानी बी और गा यानी सी और घा यानी डी। तो यहाँ पर दूसरा सही है, तो ओएमआर सीट में आप क्या करेंगे, पहले का दूसरा यानी बी वाला गोला आपको अच्छे से काला करना है, इधर उधर आपसे पेन ना चलने पाए, यानी इधर उधर आप मत चलाइएगा, जो भी गोला काला करना है अच्छे से काला करेंगे। और मेरे प्यारे बच्चों, दूसरा प्रश्न यहाँ पर है, बर्फ की गुड़िया के रचनाकार कौन है? तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, जय प्रकाश भारती हैं। पहला ही सही है तो दो का पहला सही है, इसलिए यहाँ पर पहला।
एक वाला गोला यानी ए वाला ऑप्शन मैंने काला कर दिया है। अब इसी तरह से आप क्रम संख्या यानी प्रश्न संख्या एक से लगाकर प्रश्न संख्या 20 तक के प्रश्नों का आंसर ओएमआर में भर देंगे। और जब नीचे आप बढ़ेंगे तो यहाँ पर भी आपको भरना है। क्या भरना है? पहले प्रश्न में आपने कौन सा गोला काला किया, बी वाला किया या ए वाला या सी या डी वाला, उसे को यहाँ पर यानी उसी को आपको लिख देना है। जैसे बी वाला काला किया है पहले में तो बी, अब दूसरे में कौन सा काला किया है, ए वाला, तो यहाँ पर दूसरे के सामने ए लिखा जाएगा। यानी इसी तरह से आपको प्रश्न संख्या 20 तक लिखना है। जिस भी प्रश्न के अंतर्गत जो गोला आपने काला किया है वही यहाँ पर आपको लिख देना है। बस इस तरह से ओएमआर सीट आपकी भर जाएगी। अब बारी आती है वर्णनात्मक प्रश्नों को सॉल्व करने की। उसके पहले मैं यहाँ पर जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं इस मॉडल पेपर के बहुविकल्पी, चलिए मैं इनका उत्तर आप सभी को बताता चलूं। प्रश्न संख्या तीन है मेरे प्यारे बच्चों, कलकत्ता से पीकिंग किस विधा की रचना है? तो कलकत्ता से पीकिंग यात्रा वृतांत विधा पर आधारित रचना है। यदि प्रश्न पूछ लिया जाता है कि कलकत्ता से पीकिंग के लेखक कौन हैं, तो मेरे प्यारे बच्चों इस रचना के लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय जी। आप लोग ध्यान दीजिएगा, भगवत शरण उपाध्याय जी की रचना है कलकत्ता से पीकिंग। मेरे प्यारे बच्चों प्रश्न संख्या चार है यहाँ पर, खादी का अर्थशास्त्र के रचनाकार कौन है? तो खागी, खादी का अर्थशास्त्र डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की रचना है। प्रश्न संख्या पांच है, घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक कौन है? यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक मोहन राकेश जी हैं। प्रश्न संख्या छह है मेरे प्यारे बच्चों, कामायनी महाकाव्य के रचयिता कौन है? तो कामायनी महाकाव्य जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। और प्रश्न संख्या सात है यहाँ पर, अनामिका के रचयिता कौन है? तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, अनामिका किसकी रचना है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना है। प्रश्न संख्या आठ है, आप सभी लोग इन प्रश्नों को जरूर तैयार कर लेंगे क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, प्रश्न संख्या आठ क्या है, निम्नलिखित में से प्रयोगवादी कवि कौन है? तो यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी प्रयोगवादी कवि हैं और इन्होंने ही सन 1943 ईस्वी में तार सप्तक का संपादन किया था। तार सप्तक का संपादन किया था।
आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न भी बन जाता है कि तार सप्तक का संपादन किसने किया, तो अज्ञेय जी ने किया। कब किया? 1943 ईस्वी में किया। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या यहाँ पर नौ है, प्रजा हितैषी समाचार पत्र निकालने वाले हिंदी सेवी कौन थे? उत्तर हो जाएगा राजा लक्ष्मण सिंह जी। प्रश्न संख्या दस यहाँ पर पूछ भी लिया गया कि तार सप्तक के संपादक कौन थे? इसका उत्तर होगा सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी। प्रश्न संख्या यहाँ पर ग्यारह है मेरे प्यारे बच्चों, हे खगमृग हे मधुकर श्रेणी तुम देखी सीता मृगनयनी में कौन सा रस है? तो यहाँ पर है करुण रस। करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है? शोक होता है। हास्य रस का स्थायी भाव क्या होता है? मेरे प्यारे बच्चों, हास होता है। रौद्र रस का स्थायी भाव क्या होता है? क्रोध होता है। और वीर रस का स्थायी भाव उत्साह होता है। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या बारह है, जहां किसी एक वस्तु की किसी दूसरी प्रसिद्ध वस्तु से गुणधर्म और रूप के कारण समानता या तुलना की जाती है, वहां कौन सा अलंकार होता है? तो वहां अलंकार होता है मेरे प्यारे बच्चों उपमा अलंकार। प्रश्न संख्या तेरह है मेरे प्यारे बच्चों, रोला में कितने चरण होते हैं? तो रोला में चार चरण होते हैं। रोला के प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं। कितनी? चौबीस मात्राएं होती हैं। प्रश्न संख्या चौदह है मेरे प्यारे बच्चों, अपमान में कौन सा उपसर्ग लगा है? तो अपमान में अप उपसर्ग लगा हुआ है। प्रश्न संख्या पंद्रह है, चर और अचर में समास कौन सा है? तो, तो जहां पर पूर्व पद और उत्तर पद यानी दोनों पदों की प्रधानता होती है वहां पर होता है द्वंद्व समास। चर और अचर में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या सोलह है, हिमांशु, सुधांशु, इंदु आदि किसके पर्यायवाची हैं? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा चंद्रमा के। प्रश्न संख्या सत्रह है, युष्मत की विभक्ति एवं वचन बताइए। तो युष्मत की विभक्ति एवं वचन क्या है? पंचमी विभक्ति बहुवचन। प्रश्न संख्या अठारह है मेरे प्यारे बच्चों, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य का तत्व नहीं है? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा जिज्ञासा है, सार्थकता है, सानिध्यता है, लेकिन विधेय वाक्य का तत्व नहीं है। प्रश्न संख्या उन्नीस है, जब वाक्य की क्रिया के लिंग, वचन और पुरुष कर्ता के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार हो तो उसे क्या कहते हैं? कर्मणि प्रयोग कहते हैं या भाव प्रयोग। तो इसका उत्तर होगा कर्मणि प्रयोग या कर्तरि प्रयोग। तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा कर्तरि प्रयोग। प्रश्न संख्या बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा पद विकारी है? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा सर्वनाम, विशेषण, संज्ञा या उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर उत्तर क्या है? उपयुक्त सभी। अब मेरे प्यारे बच्चों, खंड बा के अंतर्गत जो वर्णनात्मक प्रश्न आएँगे पचास अंक के, इनका उत्तर कैसे लिखना है? तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी लोग। पहला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। छह नंबर का प्रश्न है, कैसे आपको कापी लिखना है ताकि आपके पूरे पूरे छह नंबर पक्के हो जाएँ। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो पहला गद्यांश है, हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति के समान रहते हैं, जिसे जो या जिसे जो जिस रूप का चाहे उसे रूप का करे, यानी उस रूप का करे, चाहे राक्षस बनावे चाहे देवता। ऐसे लोगों का साथ करना हमारे लिए बुरा है जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं, क्योंकि हमें उनकी हर एक बात बिना विरोध के मान लेनी पड़ती है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, इस गद्यांश का पहला प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। कैसे आपको बोर्ड परीक्षा की कॉपी में लिखना है इसका उत्तर। सबसे पहले मेरे प्यारे बच्चों, आप प्रश्नोत्तर संख्या एक का गद्यांश कर रहे हैं तो एक अथवा वाला कर रहे हैं तो अथवा आप डाल देंगे। और इसके बाद सबसे पहली बात तो आप सबसे ऊपर कॉपी पर क्या लिख देंगे, खंड बा। यहाँ पर आप लिख दीजिएगा, हेडिंग डाल दीजिएगा खंड बा। इस तरह से आप अच्छे से हेडिंग डाल देंगे खंड बा। और क्या हेडिंग रहेगी, वर्णनात्मक प्रश्न, वर्णनात्मक प्रश्न। इस तरह से आप सबसे ऊपर कॉपी पर हेडिंग डाल देंगे और ये हेडिंग आपको बार-बार नहीं डालनी है, इसे अच्छे से अंडरलाइन कर दीजिएगा पटरी के साथ यानी स्केल के साथ। फिर प्रश्नोत्तर संख्या एक और यहाँ पर आप हेडिंग डाल देंगे, यदि संकेत तो और भी अच्छी बात है, यदि नहीं डालते तो भी कोई बात नहीं है। फिर जिस गद्यांश को आप हल कर रहे हैं उस गद्यांश के शुरुआत के और अंतिम के शब्दों को लिखना, जैसा कि मैंने लिखा है यहाँ पर, हम लोग कच्ची मिट्टी की, और ये है शुरुआत के शब्द और ये है अंतिम के शब्द, कोई सहारा रहता है, यहाँ पर लिख दिया है मैंने। फिर इसके बाद संदर्भ हेडिंग आपको डाल देना है, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक। संदर्भ लिखने का बिल्कुल सही तरीका यही है, यदि आप इसी तरह से लिखेंगे संदर्भ तो एग्जामिनर आपको खुशी-खुशी से दो नंबर पूरे पूरे दे देंगे। हिंदी काले पेन से लिखिएगा, के गद्यखंड भी आप काले पेन से लिखिएगा। में संकलित पाठ का नाम क्या है, मित्रता शीर्षक पाठ से या मित्रता नामक निबंध से अवतरित है या उद्धृत है।
जिसके लेखक यहाँ पर लेखक होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। लेखक का नाम भी आपको काले पेन से ही लिखना है। तो संदर्भ आप इस तरह से लिखेंगे तो पूरे पूरे दो नंबर आपको एग्जामिनर खुशी खुशी दे देंगे। मेरे प्यारे बच्चों, काले और नीले पेन का प्रयोग आपको सही तरीके से करना आना चाहिए। इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर दूसरा है प्रश्न, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो जो भी रेखांकित अंश होगा उसी की तो व्याख्या करनी है, बाकी पूरे गद्यांश की व्याख्या आपको नहीं करनी। तो रेखांकित अंश है क्या मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर गद्यांश में? हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति के समान रहते हैं, जिसे जो जिस रूप का चाहे उस रूप का करे, चाहे राक्षस बनावे चाहे देवता। ऐसे लोगों का साथ करना हमारे लिए बुरा है जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं, क्योंकि हमें उनकी हर एक बात बिना विरोध के मान लेनी पड़ती है। अब इसकी व्याख्या क्या हो जाएगी? बा इस तरह से नंबर आप डाल देंगे। रेखांकित अंश की व्याख्या, रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग आप डाल देंगे। फिर इस तरह से रेखांकित अंश की व्याख्या आपको लिख देना है, जैसा कि इस गद्यांश की व्याख्या है। शुक्ल जी कहते हैं कि हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति की भांति हैं, जिसे चाहे जो स्वरूप दे दें, चाहे राक्षस बना दें, चाहे देवता, क्योंकि बाल्यावस्था में हमारा चित्त अत्यंत कोमल और हर तरह का संस्कार ग्रहण करने में सक्षम रहता है। हमारे भाव अपरिमार्जित रहते हैं और हमारी प्रवृत्ति भी अपरिपक्व रहती है। ऐसे समय में हमें ऐसे लोगों से मित्रता नहीं करनी चाहिए जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं, क्योंकि हम उनकी एक बात का विरोध नहीं कर पाते और सहर्ष स्वीकार कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं अगला प्रश्न है, किन लोगों का संगत करना हमारे लिए बुरा है? तो इसका उत्तर है, ऐसे लोगों की संगत करना हमारे लिए बुरा है जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं। यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों दूसरा गद्यांश है, जिंदगी को मौत के पंजों से मुक्त कर उसे अमर बनाने के लिए आदमी ने पहाड़ काटा है। अब ये गद्यांश किस पाठ से है? अजंता नामक पाठ से। लेखक कौन है? भगवत शरण उपाध्याय जी। अजंता नामक पाठ के लेखक हैं कौन? भगवत शरण उपाध्याय जी हैं। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर इस मॉडल पेपर का दूसरा प्रश्न है इस तरह से, दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये प्रश्न भी छह नंबर का पूछा जाएगा। पहला पद्यांश है मेरे प्यारे बच्चों किस पाठ से? पुरतेनिक सी रघुबीर वधु धरि धीर दये मग में डग दोए, झलकी भरी भाल कनी जलकी पुट सूख गए मधुरा धरवै। ये लिया गया है वन पथ पर। वन पथ पर रचनाकार हैं तुलसीदास जी। आप लोग ध्यान दीजिएगा, रचनाकार कौन है? तुलसीदास जी हैं। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, इस गद्यांश के बाद जो पद्यांश है ये दूसरा वाला वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग तैयार कर लेना। फिर इसके बाद यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, जो अथवा में यहाँ पर पद्यांश है, निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु है एक विश्राम स्थल, जीव जहाँ से फिर चलता है, धारण कर नव जीवन संबल, मृत्यु एक सरिता है जिसमें श्रम से कातर जीव नहाकर फिर नूतन धारण करता है काया रूपी वस्त्र बहाकर। इसको मैं आपको सॉल्व करके बताऊंगा। तो यहाँ पर प्रश्नोत्तर संख्या दो अथवा, क्योंकि दूसरे का जो अथवा वाला गद्यांश है उसको मैं हल करके बता रहा हूं, तो दो अथवा डाल दी है हेडिंग। फिर संकेत के रूप में पद्यांश के शुरुआत के शब्द लिख दिए हैं, निर्भय स्वागत करो। फिर अंतिम के शब्द लिख दिए हैं, वस्त्र बहाकर। इसके बाद यहाँ पर संदर्भ हेडिंग डाल दी है। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी आप काले पेन से लिखिएगा, के काव्यखंड भी आप काले पेन से लिखेंगे। में संकलित पाठ का नाम क्या है? स्वदेश प्रेम शीर्षक कविता से उद्धृत है, जिसके रचयिता राम नरेश त्रिपाठी जी हैं। रचनाकार का नाम भी आपको काले पेन से ही लिखना है। तो यदि इस तरह से आप संदर्भ लिखते हैं तो आपके पूरे पूरे नंबर मिलेंगे, एग्जामिनर खुशी खुशी आपको पूरे नंबर दे देंगे। अब मेरे प्यारे बच्चों, इसके बाद प्रश्न अगला है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो मृत्यु एक सरिता है जिसमें श्रम से कातर जीव नहाकर फिर नूतन धारण करता है काया रूपी वस्त्र बहाकर। जो भी पद्यांश में रेखांकित अंश होगा उसी की व्याख्या करनी है और यहाँ पर इस पद्यांश की व्याख्या क्या हो जाएगी, रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डाल देना है। फिर इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों, मृत्यु तो एक ऐसी नदी है जिसमें स्नान करके मानव अपने जीवन भर के परिश्रम और थकान को त्याग देता है तथा उत्साह और उल्लास का अनुभव करता है। वह अपने पुराने वस्त्र रूपी शरीर को त्याग कर नवीन वस्त्र के समान नवीन शरीर को धारण कर लेता है। इसीलिए हमें निर्भीकता और उल्लास के साथ मृत्यु का स्वागत करना चाहिए। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर पद्यांश का तीसरा प्रश्न है, मृत्यु को किस प्रकार की नदी बताया गया है? तो मृत्यु को एक ऐसी नदी बताया गया है जिसमें स्नान करके मानव अपने जीवन भर के परिश्रम और थकान को त्याग देता है तथा उत्साह और उल्लास का अनुभव करता है।
पेपर में आगे बढ़ते हैं तो अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। पाँच नंबर का प्रश्न है और पहला ही गद्यांश है, नागरिका बहुकालम यावत अचिंतयत परम पहेलिकाया उत्तरम दातुम समर्था न अभवत। इसको मैं सॉल्व करके बताऊँगा। तो यहाँ पर प्रश्नोत्तर संख्या तीन इस तरह से, यदि आप पहले गद्यांश को कर रहे हैं तो प्रश्नोत्तर संख्या तीन, अथवा वाले को कर रहे हैं तो अथवा आप डाल देंगे। फिर संकेत के रूप में गद्यांश के शुरुआत के शब्द क्या हैं, नागरिका बहुकालम, और अंतिम के शब्द क्या हैं, दस रूप काण दत्तानि। इस तरह से मैंने लिख दिया है काले पेन से, जैसा कि आपको भी लिखना है। जिस गद्यांश को आप हल करेंगे उसके शुरुआत के और अंतिम के शब्दों को लिखने के बाद ही आप हेडिंग डालिएगा संदर्भ। अब संदर्भ क्या होगा, प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी आप काले पेन से लिखिएगा के संस्कृत खंड में संकलित किस पाठ से है, प्रबुद्धो ग्रामीणः। पाठ का नाम भी आप काले पेन से लिखिएगा, शीर्षक पाठ से उद्धृत है। इस तरह से संस्कृत का किसी भी पाठ का गद्यांश आए आप सेम यही संदर्भ लिख देना, बस पाठ का नाम बदलते रहिएगा। जिस पाठ का होगा पाठ का नाम आप बदल देंगे बस। इसके बाद हिंदी अनुवाद आप हेडिंग डालेंगे तो प्रस्तुत जो गद्यांश है इसका हिंदी अनुवाद क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, नागरिका बहुकालम यावत अचिंतयत परम पहेलिकायाः उत्तरम दातु समर्था न अभवत्। अतः ग्रामीणाम् अवदत् अहम् अस्या पहेलिकायाः उत्तरं न जानामि। इदं श्रुत्वा ग्रामीणा अकथयत् यदि भवान् उत्तरं न जानाति तर्हि ददातु दश रूपकाणि। अतः म्लेन मुखेन नागरिकेण शर्तानुसारं दश रूपकाणि दत्तानि। क्या होगा हिंदी अनुवाद कि नागरिक ने बहुत समय तक सोचा परंतु वह पहेली का उत्तर देने में समर्थ न हुआ, इसलिए उस ग्रामीण से कहा मैं इस पहेली का उत्तर नहीं जानता। यह सुनकर ग्रामीण ने कहा यदि आप उत्तर नहीं जानते तो दीजिए दस रुपये। इसलिए मुरझाए हुए मुख वाले नागरिक ने शर्त के दस रुपये दे दिए। अब यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों आप लोग ध्यान दीजिएगा, दूसरा जो गद्यांश है ये वेरी इंपॉर्टेंट है, हर बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता रहा है। इयम नगरी विविध धर्माणाम संगम स्थली, यह गद्यांश लिया गया है वाराणसी शीर्षक पाठ से। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। पाँच नंबर का प्रश्न है और यहाँ पर जो श्लोक दिया गया है, मानम हित्वा प्रियो भवति क्रोधम हित्वा न शोचति कामम हित्वार्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत। इसको ही सॉल्व करके बताऊँगा मैं। तो इस तरह से आपको प्रश्नोत्तर संख्या इस तरह से हेडिंग डाल देना है। क्या प्रश्नोत्तर संख्या चार, यदि चार वाले श्लोक को कर रहे हैं तो चार, अथवा वाले को कर रहे हैं तो चार अथवा, जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया है। फिर संकेत के रूप में आप पद्यांश के शुरुआत के शब्द और अंतिम के शब्दों को लिख लेना, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है मानम हित्वा प्रियो भवति और अंतिम के शब्द हैं सुखी भवेत। इसके बाद संदर्भ हेडिंग डाली जाएगी। संदर्भ क्या है इस श्लोक का? प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी आप काले पेन से लिखेंगे, ध्यान रहे आप सभी को। कुछ बच्चे संदर्भ में काले पेन का प्रयोग ही नहीं करते, तो आप ये मानकर चलो उनको पूरे नंबर नहीं मिलते। तो काले नीले पेन का प्रयोग करना आप जरूर सीख लो। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं कि बोर्ड परीक्षा में आपको कॉपी कैसे लिखनी है। वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी आप काले पेन से लिखिएगा के संस्कृत खंड भी आप काले पेन से लिखेंगे। में संकलित जीवन सूत्राणि पाठ का नाम भी आपको काले पेन से ही लिखना है। जीवन सूत्राणि शीर्षक पाठ से उद्धृत है। फिर इसके बाद हिंदी अनुवाद हेडिंग आप डाल देंगे। हिंदी अनुवाद क्या होगा? मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न शोचति, कामम हित्वार्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत। मेरे प्यारे बच्चों, मनुष्य अभिमान को छोड़ना प्रिय होता है, यानी मनुष्य जब अभिमान छोड़ देता है तो वह सबका प्रिय हो जाता है, और क्रोध को छोड़कर शोक नहीं करता, कामना को छोड़कर धनवान होता है और लोभ को छोड़कर सुखी होता है। ये होगा इस श्लोक का हिंदी अनुवाद। अथवा में यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों श्लोक दिया गया है, उत्तरम यत समुद्रस्य हिमाद्रेश्चैव दक्षिणाम, ये लिया गया है किस पाठ से? वीराः वीरेण पूजते शीर्षक पाठ से। आपको किसी एक श्लोक का ही संदर्भ और हिंदी अनुवाद करना है। यहाँ पर प्रश्न संख्या पाँच है, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। तीन नंबर का प्रश्न है। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, खंडकाव्य पर आधारित यानी प्रत्येक खंडकाव्य पर आधारित दो दो प्रश्न आएँगे। जो भी खंडकाव्य आपके जिले के लिए निर्धारित है उसमें से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है, तीन नंबर आपको मिल जाएँगे। प्रश्न संख्या छह का है मेरे प्यारे बच्चों, दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। पांच नंबर का प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, भगवत शरण उपाध्याय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आपको किसी एक लेखक का जीवन परिचय लिखना होगा। यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा भगवत शरण उपाध्याय का जीवन परिचय कैसे लिखें। तो सबसे पहले प्रश्नोत्तर संख्या छह का और इसके बाद दूसरे नंबर पर है भगवत शरण उपाध्याय जी का जीवन परिचय, नंबर दो डाल दिया है और कॉपी के इस साइड में छह का आप डाल देंगे। और मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले ध्यान रहे आप सभी को, किसी भी लेखक का जीवन परिचय आप लिखें, इधर जो ये महत्वपूर्ण बिंदु हैं इन्हें आप जरूर लिखें। जैसे जन्म कब हुआ, सन 1910 ईस्वी में। जन्म स्थान क्या था, उजियारी जो कि बलिया में है। शिक्षा इन्होंने एमए तक प्राप्त की। मृत्यु कब हो गई, 12 अगस्त 1982 को। इनकी प्रमुख रचनाएँ कौन सी हैं, खून के छींटे, कलकत्ता से पीकिंग। आप इन्हीं महत्वपूर्ण बिंदुओं से जीवन परिचय आसानी से लिख सकते हैं। फिर आप जीवन परिचय हेडिंग डाल देंगे काले पेन से, और क्या काले पेन से लिखना है, क्या नीले पेन से लिखना है, इनके जीवन परिचय के अंतर्गत आप यहाँ पर देखोगे डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय का जन्म बलिया जिले के उजियारी नामक ग्राम में सन 1910 ईस्वी में हुआ था। आपने प्राचीन इतिहास विषय में काशी विश्वविद्यालय से एमए किया। संग्रहालय में पुरातत्व विभाग में आपकी विशेष रुचि थी। आप प्रयाग और लखनऊ संग्रहालय में पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष के पद पर बहुत दिनों तक काम कर चुके हैं। कुछ दिनों तक बिड़ला महाविद्यालय में प्राध्यापक का काम किया। कुछ दिनों तक विक्रम महाविद्यालय में प्राचीन इतिहास विभाग में प्रोफेसर और अध्यक्ष पद पर कार्य करते रहे। आपने सौ से भी अधिक पुस्तकें लिखकर हिंदी साहित्य को समृद्धशाली बनाया। इनकी मृत्यु 12 अगस्त 1982 को हुई। जो बिंदु काले से हैं उन्हें आपको काले से लिखना है। अब इनकी प्रमुख रचना है सागर की लहरों पर। इस तरह से आप हेडिंग डाल दीजिएगा, रचना और रचना का नाम आपको लिख देना है। पांच नंबर पूरे पूरे आपके पक्के हो जाएँगे। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या छह यहाँ पर खा है। दिए गए कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। पांच नंबर का प्रश्न है। मैं आपको बताऊंगा बिहारी लाल जी का जीवन परिचय, क्योंकि इनका जीवन परिचय हर साल बोर्ड परीक्षा में आता है। मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रश्नोत्तर संख्या आपको डाल देना है और प्रश्नोत्तर संख्या आप डालेंगे इस तरह से, प्रश्नोत्तर संख्या छह खा। तीसरे नंबर पर है बिहारी लाल जी का जीवन परिचय, नंबर तीन आपको डाल देना है, बिहारी लाल हेडिंग डाल देना है। फिर महत्वपूर्ण बिंदु आप जरूर लिख दीजिएगा कॉपी के इस साइड में, जैसे जन्म कब हुआ, सन 1603 ईस्वी में। जन्म स्थान क्या था? बसुआ गोविंदपुर। इनके पिता का नाम केशव राय चौबे। रचना बिहारी सतसई। मृत्यु कब हो गई? सोलह ईस्वी में। मेरे प्यारे बच्चों, जीवन परिचय हेडिंग आपको डाल देना है। फिर इसके बाद क्या लिखेंगे आप बिहारी लाल जी के जीवन परिचय के अंतर्गत? बिल्कुल आसान शब्दों में है इनका जीवन परिचय। रीतिकाल के महान कलाकार बिहारी लाल का जन्म सन 1603 ईस्वी में ग्वालियर के निकट बसुआ गोविंदपुर नामक गांव में हुआ था। मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग वीडियो को शेयर जरूर कर देना। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये महत्वपूर्ण बिंदु काले पेन से लिखा है मैंने, आपको भी काले पेन से ही लिखना है। फिर इसके बाद ये मथुरा के चौबे थे। इनके पिता का नाम केशव राय था। आठ वर्ष की आयु में इनके पिता इन्हें अपने साथ ओरछा बुंदेलखंड ले गए। इनके गुरु आचार्य केशव दास थे। बिहारी का बचपन ओरछा में बीता। युवावस्था में ये अपनी ससुराल मथुरा जाकर रहने लगे थे, किंतु ससुराल में उचित सम्मान न मिलने के कारण ये वहां से कन्नौज के राजा मिर्जा जय सिंह के दरबार में चले गए। वहां इन्हें पर्याप्त सम्मान मिला। कहते हैं कि उस समय राजा अपनी छोटी रानी के प्रेम पास में फंसे हुए थे। वे राजकाज की सब चिंता छोड़कर हर समय अपने महल में पड़े रहते थे। तब बिहारी ने राजा के पास एक दोहा लिखकर भेजा, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल, अली कली ही सौ बिंध्यो आगे कौन हवाल। मेरे प्यारे बच्चों, आगे आपको लिखना है कि इस एक ही दोहे ने राजा की आंखें खोल दी। वह ठीक से राज्य की देखभाल करने लगे। दरबारी जीवन में बिहारी को बहुत सम्मान मिला। कहा जाता है कि राजा जय सिंह बिहारी को प्रत्येक दोहे की रचना पर एक स्वर्ण मुद्रा अर्थात असरफी पुरस्कार के स्वरूप दिया करते थे। सन सोलह ईस्वी में इस महाकवि का परलोकवास हो गया। मेरे प्यारे बच्चों, इनकी प्रमुख रचना है बिहारी सतसई, जिसमें 719 दोहे हैं। तो इस तरह से बिहारी लाल जी का जीवन परिचय लिखा जाएगा। आपकी बोर्ड परीक्षा में इसी तरह से लिखना है आप सभी को, और काले पेन का, नीले पेन का विशेष ध्यान रहेगा आप सभी को। आपके पांच नंबर पूरे पक्के हो जाएंगे। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर मॉडल पेपर के अनुसार अगला प्रश्न क्या है? अपनी पाठ्य पुस्तक में से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो प्रश्न पत्र में या जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, इस मॉडल पेपर में ये दो श्लोक पूछे गए हैं, इनको आपको नहीं लिखना है। यानी जो पेपर में पूछे गए श्लोक होंगे उनको नहीं लिखना, उनके अतिरिक्त आपको लिखना है। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, प्रश्नोत्तर संख्या सात हेडिंग डाल दी है मैंने, और यहाँ पर ये वाला श्लोक लिखा है। कौन सा? सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद दुख भाग भवेत। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्न संख्या आठ है। निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। दो नंबर का प्रश्न है और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा पहले और दूसरे प्रश्न का उत्तर, क्योंकि ये दो प्रश्न हर साल बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं। पहला है वीरः केन पूज्यते, दूसरा है चंद्रशेखरः कः आसीत। मेरे प्यारे बच्चों, इस तरह से प्रश्नोत्तर संख्या आठ आपको हेडिंग डालना है। फिर पहले प्रश्न का उत्तर क्या होगा, वीरः वीरेण पूज्यते। दूसरे प्रश्न का उत्तर है चंद्रशेखरः एका प्रसिद्धा क्रांतिकारी देशभक्ता चासीत। प्रश्न संख्या यहाँ पर आप देख रहे हैं नौ है। निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। तो भ्रष्टाचार समस्या और समाधान वेरी इंपॉर्टेंट निबंध है। जनसंख्या वृद्धि की समस्या एवं समाधान, इस निबंध को भी आप तैयार कर लेना। और देशभक्ति और प्रदूषण की समस्या और समाधान, ये तो निबंध हर साल बोर्ड परीक्षा में आता है, आप लोग इसे जरूर तैयार कर लेना। प्रश्न संख्या दस है मेरे प्यारे बच्चों, आकस्मिक अवकाश है तो अपने प्रधानाचार्य को एक पत्र लिखिए। चार नंबर का प्रश्न आएगा, कैसे आपको लिखना है इसका उत्तर। मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्नोत्तर संख्या आप डाल देंगे दस और फिर इसके बाद विषय आप डाल देंगे जिस विषय पर आप प्रार्थना पत्र लिख रहे हैं। सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी, आदर्श इंटर कॉलेज जौनपुर, या कोई भी स्कूल का नाम आप डाल सकते हैं, अपने विद्यालय का नाम भी आप लिख सकते हो। महोदय, अब ध्यान रहे जो चीज जैसे लिखी है वैसे ही लिखना है, ये नहीं कर देना कि एक ही लाइन में आप लिख दो, ऐसा नहीं है, वो तरीका गलत हो जाएगा। महोदय, सविनय निवेदन है कि आज कॉलेज आते समय मेडिकल चौराहे पर मेरी साइकिल स्कूटर से भिड़ गई। मेरे दोस्तों, मेरे दोनों पैरों और सिर पर चोट लग गई है। यद्यपि प्राथमिक उपचार करा लिया है, परंतु दर्द के कारण कक्षा में पढ़ने में असमर्थ हूँ। अतः आपसे निवेदन है कि मुझे दो दिन का पंद्रह व सोलह अप्रैल या कोई भी डेट आप डाल सकते हैं डेमो के रूप में, और उसका आकस्मिक अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। आपका आज्ञाकारी शिष्य जो बालिकाएं हैं वो लिखेंगी, आपका आपका यहाँ पर नहीं लिखेंगी, आपकी आज्ञाकारी शिष्या लिखेंगी। फिर का खागा आपको नाम नहीं डालना है। कक्षा दस आ इस तरह से दिनांक आपको डाल देना है। मेरे प्यारे बच्चों, इस तरह से मैंने आपको बता दिया आपको ओ एम आर सीट कैसे भरना है बोर्ड परीक्षा में, कॉपी का पहला फ़र्स्ट कवर कैसे भरना है और कॉपी कैसे लिखना है। यदि आप इसी तरीके से सारी चीज़ें करते हैं तो मैं वादा करता हूं आपके सत्तर में से सत्तर अंक बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना। इसी तरह का और मैं आपको कई वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा ताकि आप बिल्कुल एकदम सही तरीके से सारी चीज़ें सीख जाएं। तो आप लोग पढ़ते रहो, मस्त रहो, स्वस्थ रहो। जय हिंद।